हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करने वाले हैं NCERT class 7 maths solution chapter 1 integers exercise 1.2। इसके question number first, second and third इसे पहली वाली वीडियो में हम कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। आज हम करने वाले हैं क्वेश्चन 4 को। तो आइए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। तो क्वेश्चन नंबर 4 आपसे कहा गया है fill in the blanks to make the following statements true. Means first part आपको यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ है। इस क्वेश्चन का मीनिंग ये है कि यहाँ पे इक्वल का साइन लगा है और ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड वाली वैल्यू है और ये हमारे पास राइट हैंड साइड वाली वैल्यू है। तो हमें एक स्टेटमेंट में इस फिल इन the blank में एक ऐसा नंबर यहाँ पर फिल करना है जिससे हमारे पास ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाए, मींस LHS value जो है RHS के इक्वल हो जाए हमारे पास। तो अगर आपको याद हो तो इंट्रोडक्शन पार्ट में मैंने आपको बताई थी एक प्रॉपर्टी जहां पर हमने पढ़ा था a plus b equal to b plus a। इस प्रॉपर्टी का नाम हमने रखा हुआ था, इसका नाम था कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, इस कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी का ही हम यहाँ यूज करने वाले हैं। तो इसका यूज करने के लिए अब हम चेक करेंगे इस क्वेश्चन में माइनस राइट साइड पर, सॉरी लेफ्ट साइड पर हमारे पास कौन सी वैल्यू है, -5 एंड -8, और राइट साइड पर हमारे पास कौन सी वैल्यू है, -8, और यहां पर देखें तो मिसिंग कौन सा है, -5 है। तो यहां पर हम इसका आंसर लिख देंगे -5 प्लस -8 -8 प्लस यहाँ पे जो नंबर मिसिंग था वो था -5। तो इजीली हमने इस क्वेश्चन का आंसर हमने कैलकुलेट कर दिया है कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की हेल्प से। अब देखेंगे इसका सम जो होगा a plus b and b plus a, इनका सम जो है इक्वल आएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन करना है। आइए आप करते हैं इस क्वेश्चन का second part. So student, second part में हमारे पास क्वेश्चन है -53 plus dot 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 equal to -53। इस डॉट डॉट वाले पोर्शन पे हमने एक ऐसा नंबर भरना है जिससे कि हमारे पास ये स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू हो जाए। अब खुद यहाँ पर देखेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे -53 में कुछ एक ऐसा नंबर ऐड करना है जिससे रिजल्ट हमारे पास -53 आ जाए। तो हमने एक आइडेंटिटी इसके बारे में पढ़ी थी जिसमें हमने पढ़ा था if a plus 0 equal to a and equal to 0 plus a। तो आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में आपको ये याद होगा, इस तरीके से हमने इसे करा था। तो अब हम देखते हैं इसका जो नाम था वो था एडिटिव आइडेंटिटी, इसे हम कहते थे एडिटिव आइडेंटिटी।
तो इस क्वेश्चन में हम एडिटिव आइडेंटिटी को यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे मिस करने वाली बात, हमारे पास देखिए नंबर क्या है -53। तो यहाँ पर जब -53 में हम 0 ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, -53 ही आने वाला है। It means इसका जो आंसर होगा इस फिल इन the blank वाले पोर्शन पे हम लिखेंगे 0 is equal to -53। देखिए कितनी इजीली ये क्वेश्चन हमारे पास हो गया। अगर हमें इसकी आइडेंटिटी पूरी लर्न है तो ये बहुत इजीली हम इसे कर सकते हैं। इसी तरीके से आप करते हैं क्वेश्चन 4 का third part. So student the third part is 17 plus dot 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 equal to 0। In this question देखिए 17 में क्या ऐड किया जाए कि हमारे पास आंसर 0 आ जाए। It means जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आपके पास आता है तो उस नंबर में आप उसी नंबर का माइनस ऐड कर देंगे तो ये हमेशा 0 होगा। तो इस वैल्यू के लिए ये क्या होगा, स्टेटमेंट ट्रू आ जाएगा हमारे पास। ओके, अब हम करते हैं इसका fourth part. So student fourth part में आपको क्वेश्चन गिवन है, एक ब्रैकेट में 13 प्लस माइनस 12 को ऐड किया है, then third number को भी उसमें ऐड किया है, इक्वल है ब्रैकेट में -12 प्लस -7 किया हुआ है एंड 13 को अलग से ऐड किया हुआ है। अगर आपको याद हो प्रॉपर्टीज, तो प्रॉपर्टीज में हमने एक प्रॉपर्टी ऐसी पड़ी हुई है जिसमें हमने क्या किया था, a plus B को ऐड करने के बाद c एक नंबर लिया था, then यहां पे a plus B plus C किया था। I hope आपको याद आ गया होगा। इसका नाम है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो इस प्रॉपर्टी के हिसाब से अगर देखा जाए कि कौन सा नंबर हमारे पास मिसिंग है तो एक बार चेक करके देखते हैं। 13 है, इधर वाले में देखिए सारी वैल्यू हमारे पास है, राइट साइड वाले में देखते हैं 13, 13 यहाँ भी है, -12, -12 यहाँ भी है, -7, बट -7 यहाँ नहीं है। It means क्या है कि यहाँ पे कौन सी वैल्यू आने वाली है, -7 आने वाली है। ओके, तो इजीली हमने ये क्वेश्चन कर लिया with the help of associative property. तो ये हमारा था फोर्थ पार्ट। अब इसका देखते हैं लास्ट पार्ट जो फिफ्थ पार्ट है उसको भी देखते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे किया जाएगा। सो स्टूडेंट फिफ्थ पार्ट आपके सामने क्वेश्चन लिखा हुआ है, -4 प्लस 15 प्लस -3 ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है और इक्वल टू -4 प्लस 15 हमें ऐसे दिया हुआ है और ये हमने यहाँ पर कैलकुलेट करना है कि कौन से नंबर के लिए ये स्टेटमेंट ट्रू होगा। तो आइए देखते हैं। तो जब 3 नंबर आपको इस तरीके से गिवन हो तो हमेशा एक बार ट्राई कर लीजिएगा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के लिए कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी यहाँ पर अप्लाई हो रही है नहीं हो रही है। एक बार चेक करके देखते हैं। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अभी मैंने थोड़ी देर पहले लिखी हुई थी, बस यहाँ पर कंडीशन थोड़ा सा चेंज है। यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है ए प्लस, इस देखिए बड़े वाले ब्रैकेट में लिखा है बी प्लस सी, इक्वल टू, ये अगर इसको a लेके चलते हैं तो ये हो जाएगा a plus B plus हमारे पास क्या हो जाएगा, c हो जाएगा। अब इसको इसकी जो प्रॉपर्टी का नाम हमारे पास है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी का हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहती है कि किसी भी थ्री नंबर्स अगर हमारे पास सेम है, उनका एडिशन आप किसी भी ऑर्डर में करिए तो वहां पे हमेशा जो उसकी वैल्यू आती है वो इक्वल आती है। तो यहाँ पर चेक करते हैं, देखिए लेफ्ट साइड पे हमारी तीनों की तीनों वैल्यू हमें गिवन है, तो उसके हिसाब से हम राइट साइड पे वैल्यू इजीली लिख सकते हैं। तो अगर देखा जाए लेफ्ट साइड पे कौन सी, देखो -4 यहाँ पे है तो -4 यहाँ भी है, 15 यहाँ पे है तो 15 प्लस 15 यहाँ है, बट -3 यहाँ है, यहाँ नहीं है। It means ये -3 क्या होगा, ये -3 इसका आंसर होगा। तो इस तरीके से -3 हमारा इसका आंसर आ गया। तो इस तरीके से इन क्वेश्चन को इजी वे से हम कर सकते हैं। तो आज हमने कंप्लीट कर लिया है अपनी एक्सरसाइज 1.2। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज 1.3, जिसके साथ साथ हम मल्टीप्लिकेशन वाली प्रॉपर्टी भी हम पढ़ते हुए चलेंगे। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.